सामाइन मैं डॉक्टर राजेश्था पर आप सभी से चंद लाइने साजा करना चाहता हूँ लोग बढ़ापे को एक शराब मानते हैं और मेरी नजर में उमर एक नंबर हो सकता है एक गिंती हो सकती है लेकिन असली जवानी तो दिल से होती है मेरे दोस्तों और आमतर पर हम देखते हैं कि लोग 58 से उपर जब महुंचते हैं तो वो अपने आपको बढ़ा मान लेते हैं क्योंकि इस उमर में सरकार उनको रिडार कर देती है देखा जाए तो तमाम जिन्दगी का असल मज़ा शुरू ही अब होता है मैं ऐसे जिन्दगी के गोल्डन अर्थात सुनहरी पलों का आगाज माता हूँ और मेरा मानना है कि जीने की असली उमर तो साथ है जीने की असली उमर तो साथ है बढ़ापे में ही तो असली ठाथ है ना बच्पन का होमवर्क ना जवानी का संघर्ष ना चालिस की परेशानिया बेफिकर दिन और सुहानी रात है जीहां तभी तो कहते हैं कि जीने की असली उमर तो साथ है बढ़ापे में ही ठाथ है ना स्कूल की जल्दी ना आफिस की किटकिट ना बस की लाइन ना ट्रैफिक का जहमेला सुभा बाबा राम देव का योगा और दिन बर खुली धूब दोस्तों यारों के साथ रास जीती पर चर्चा आम है तब ही तो कहते हैं कि जीने की असली उमर तो साथ है और बढ़ापे में ही असली ठाथ है ना मम्मी डैडी की डांट ना आफिस में बास की फटकार दोहते पोतों के खेल बेटे और बहु का प्यार इज़त से जुकते हैं सब के सर इसलिए अशीरवात और दौाओं की भरमार है तो कहते हैं कि जीने की असली उमर तो साथ है और बढ़ापे में ही असली ठाथ है ना स्कूल का डिसिप्लन ना आफिस में बोलने की कोई पवंदी ना स्कूल का डिसिप्लन ना आफिस में बोलने की कोई पवंदी न घर में बजुर्गों की रोच टोग, खुद बजुर्ग हो गए, इसलिए खुली हवा में हलसी के ठाके, बेफिकर बातें किसी को कुछ भी कहने के लिए आजाद है, जीने की असली उमद तो साथ है, बुढ़ापे में हैं असली ठाथ है, तो दोस्तों, मेरे हम उमर दोस्त सदा खुश रहो, सहत्याब रहो, मैं आपके लिए यही कामना करता हूँ, और यह सच है, कि समाज में बजुर्गों का एक कहम योगदान है, आप जिन्दगी के मजे से जीते हुए, अपने परिवार के साथ, जिन्दगी के मजे कीजिए, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत कर्णी के साथ, जय हुए, जय हुए.